कई बार लोग बोलते हैं कि धर्म और राजनीति को अलग अलग रखना चाहिए। धर्म और राजनीति दो अलग अलग विषय हैं और राजनेताओं को अपने आप को धर्म से दूर रखना चाहिए। परंतु उन सभी लोगों को मैं यह बता देना चाहता हूँ कि जब जब धर्म को राजनीति का आश्रय मिला है तो धर्म और राजनीति दोनों का ही बड़ा उदय हुआ है। आप ईसाइयों को देखिए, उन्होंने चर्चों को संरक्षण दिया, उनके शासकों ने संरक्षण दिया और आज पूरी दुनिया में क्रिश्चियनिटी फैली हुई है। इस्लाम को जब शासकों का, सुल्तानों का संरक्षण मिला तो वो फैलते फैलते अट्ठावन देशों तक पहुँच गए और हम सेकुलरिज्म का ढोंग रचते रह गए और सीमित रह गए केवल एक ही देश में। जब विक्रमादित्य के समय में धर्म को शासकों का संरक्षण मिला तो हम पूरी दुनिया में फैल चुके थे। आज एक बार फिर से धर्म को राजनीति का संरक्षण प्राप्त हुआ है और सनातन संस्कृति का पुनरुत्थान।